अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to the lecture of linear algebra. जैसे कि हम vector space का टॉपिक जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। हमने vector space की डेफिनेशन और एग्जांपल्स जो है वो काफ़ी डिटेल्स में हम देख चुके हैं और कुछ प्रॉपर्टीज़ भी vector space की, कुछ थ्योरम्स हम प्रूव कर चुके हैं। अब हम जो है वो Subspace के टॉपिक की तरफ मूव करने जा रहे हैं कि Subspace की डेफिनेशन सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारे पास Subspace होती क्या है। इसमें हमारे पास ये है कि अगर हम W जो है वो एक vector space जो है वो V पहले एक vector space ले रहे हैं ओवर सम फील्ड F, और W एक सबसेट ले रहे हैं किसका, इस vector space V का। ठीक है, अभी हम W को क्या कह रहे हैं कि W एक सबसेट है vector space V का, और W पे हमने कंडीशन ये लगाई है कि ये एक नॉन एम्प्टी सबसेट है। ठीक है, तो आ, फिर हम जो है वो क्या कहेंगे कि आ, फिर ये W जो है ये Subspace कब कहलाएगा, अगर ये भी W जो है वो vector space बन जाए over field F under the same binary operation as defined in the vector space V। ठीक है, दो बातें हैं, एक तो ये कि W हम सबसेट कहाँ से ले रहे हैं वी में से, और W पे हमने कंडीशन लगाई है कि W is not equal to phi, मतलब W जो है वो एम्प्टी नहीं है। तो W अगर हमारा जो है वो एम्प्टी नहीं है तो फिर हमने जो है वो कहना है कि W जो है वो हमारा vector space तब बनेगी अगर जो है वो W जो है जो हम सबसेट इस V का ले रहे हैं वो भी vector space V वाली आ, सारी इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ और जो बाइनरी ऑपरेशन हमने इस vector space V में यूज़ किए हैं उन्हीं को यूज़ करते हुए अगर W भी vector space itself बन जाए तो हम फिर कहेंगे कि W क्योंकि सबसेट था और इटसेल्फ ये एक vector space बन गई है, तो फिर इस W को हम कहेंगे कि ये V वाली जो vector space है उसकी बन गई है Subspace। ठीक है, अब एप्री हर हमें पता है कि अगर हम जो है सबसेट्स की बात करें तो हर सेट के जो है वो एटलीस्ट दो सबसेट तो ज़रूर पॉसिबल होते हैं। एक हमें पता है कि हर सेट जो है वो अपना सबसेट होता है, और दूसरा हमें ये पता है कि जो हमारे पास जो है वो यहाँ पर हम जो है क्योंकि vector space की बात कर रहे हैं तो दूसरा हमें ये पता है कि इसकी जो ट्रिवियल वाला जो है वो इटसेल्फ जो है वो तो इसमें कंटेन दो चीज़ें जो है वो तो हमेशा ही कंटेन कर रही होती हैं, एक वी और दूसरा हम यहाँ पर क्योंकि vector space ले रहे हैं तो यहाँ पर फिर हम एम्प्टी नहीं लेंगे, यहाँ पर दूसरा सेट जो है वो हम ये वाला लेंगे कि ये जो जिसमें हम जो है वो ज़ीरो ले रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम जो है वो इन दोनों को जो है वो vector space के अंदर जो है ये एटलीस्ट दो तो ऐसे सबसेट्स हैं जो हमेशा जो है वो Subspace की प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करेंगे ही करेंगे। ठीक है, एक तो ये आइडेंटिटी वाला मतलब we itself क्योंकि ये सबसेट है वी का तो ये ट्रिवियली जो है, और दूसरा हम जो है सबसेट जो ले रहे हैं वी का वो हम ले रहे हैं ज़ीरो ऐसा सेट जिसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट हो ज़ीरो, और ये ज़ीरो यहाँ पर आइडेंटिटी है हमारे पास। तो ये दोनों जो सेट्स हैं ये तो हमेशा vector space, ऐसे सबसेट्स हैं वी के जो हमेशा vector space की प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करेंगे। तो it means कि ये दो जो है वो हमारे पास ट्रीवियल vector space जो है, आ, ये हमने दो ट्रीवियल Subspacees ले ली हैं, आ, ये इटसेल्फ भी vector space में आते हैं तो इसलिए, और सबसेट भी हैं वी के, तो फिर ये ट्रीवियल ही हमारे पास जो है वो Subspacees बन गई हैं किसकी, वी की। अगर हम इसके अलावा कोई और सबस्पेस लेते हैं वी की तो फिर हम उसको कहेंगे कि वो नॉन ट्रीवियल सबस्पेस है, ठीक है। अगर हम वी या ज़ीरो लेते हैं तो ये दोनों हमारे पास ट्रीवियल Subspacees हैं, और अगर इनके अलावा हम कोई भी और स्पेस लेते हैं तो वो हमारे पास जो है वो नॉन ट्रीवियल सबस्पेस होगी, ठीक है। अब हमें, हमने क्या कहा कि सबस्पेस होने के लिए पहले डब्ल्यू को जो है वो सबसेट होना चाहिए, ठीक है। तो फिर यहाँ से हमें एक बात ये पता चली कि अ, हर सबसेट जो है वो तो सबस्पेस नहीं होता। मतलब हमने एक सबसेट कंसीडर किया, से अगर वो vector space की प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो it means वो तो हमारा सबस्पेस नहीं बनेगा, लेकिन सबसेट तो है। लेकिन अगर, अ, कोई सबस्पेस है, हमें पता है उसके बारे में कंफर्म है कि ये सबस्पेस है, तो फिर वो सबसेट तो मस्ट होगा, पहले वो सबसेट होगा तो वो सबस्पेस पे जाएंगे ना। अब इसकी एग्जांपल्स में देख लेते हैं। यहाँ पर हमने स्पेस कंसीडर की है आल पोलिनोमियल्स की। एक तो हमने, अ, जो वी वाली vector space है वो हमने ली है यहाँ पर पी ऑफ एक्स, और पी ऑफ एक्स जो है वो, अ, सेट ऑफ आल पोलिनोमियल्स है, ठीक है। एक हमने पी ऑफ एक्स ले ली और दूसरी जो वेक्टर इसका जो सबसेट लिया है उसमें हमने वो वाली सारी पोलिनोमियल्स ले ली हैं और जिन, जिनकी डिग्री जो है वो less and equal to n है, ठीक है, together with the zero polynomial, और इसके अंदर ज़ीरो पोलिनोमियल भी है, तो फिर ये जो है, अ, ऐसी पोलिनोमियल्स जो हैं ये हमारे पास सबस्पेस बन जाएंगी किसकी, पी ऑफ एक्स की, ठीक है। पी ऑफ एक्स यहाँ पर set of all possible all polynomials है, और, अ, यहाँ पर हमने जो है वो इसको फिक्स कर दिया कि लेस और इक्वल टू एन वाली जो है वो पोलिनोमियल हम इसमें ले रहे हैं। अब नेक्स्ट अगली एग्जांपल जो है वो हमारे पास ये है कि अगर हमारे पास R cube एक यूक्लिडियन स्पेस है, ठीक है, इसको हमने, अ, प्रूफ भी ऑलरेडी किया हुआ है कि आर एन वाली जो है वो सारी की सारी, अ, ये हमारे पास जो है वो बन रही थी, vector space बन रही थी। आर वन को हमने देखा, आर वन रियल नंबर्स को देखा था हमने, are to को देखा था, आर थ्री को, और इस पर किस तरह ऑपरेशन डिफाइन थे ये भी हमने देखे थे कि ये सारे जो हैं वो vector space बन रहे हैं। अब आर थ्री में हमारे पास अगर हम बात करें तो एलिमेंट्स किस तरह के होते हैं। अगर हम are to में बात करें तो are to में हमारे पास जो एलिमेंट्स होते हैं वो होते हैं ऑर्डर पेयर्स की फॉर्म में। हमारे पास जो are to में एलिमेंट्स आते हैं वो आते हैं ऑर्डर टूज की पेयर की फॉर्म में। अगर मैं are to के एलिमेंट्स एक्सप्रेस करना चाहूँ तो ये इस तरह की फॉर्म में आते हैं, x comma y such that x comma y जो दोनों हैं एलिमेंट्स ये रियल नंबर से बिलोंग कर रहे होते हैं। तो इस तरह के एलिमेंट्स हमारे पास are to में आते हैं। अब अगर हम आर थ्री की तरफ मूव कर जाएं तो R थ्री में हमारे पास कुछ ट्रिपलेट की फॉर्म में आएंगे एक्स वाई एंड जी, इस तरह की फॉर्म में हमारे पास एलिमेंट्स आएंगे और यहाँ पर एक्स वाई और जी तीनों के तीनों जो हैं ये हमारे पास कोई ना कोई रियल नंबर्स हैं, ठीक है। तो ये R थ्री की डिफाइनिंग है कि इसमें ट्रिपलेट आते हैं और ये एक्स वाई और जी जो इसकी इंट्रीज़ हैं ये हमारे पास रियल नंबर्स में से हैं। तो ये R थ्री है। तो R थ्री हमारे पास जो है वो vector space है। यहाँ पर वी वाला जो सेट हमने कंसीडर किया है अब वो हमने यही किया है R थ्री। और हम क्या कह रहे हैं कि अगर इसमें से एक इसका जो है वो सबसेट ले लेते हैं डब्ल्यू, डब्ल्यू हमने एक सबसेट कंसीडर कर लिया इस पी का, और R थ्री में हमने कहा कि R थ्री में एलिमेंट्स हमारे किस तरह की फॉर्म में आ रहे थे। R थ्री में हमने कहा कि ट्रिपलेट आ रहे हैं। इस पॉइंट को जो है वो अपने ध्यान से देखना है। एक्स वाई और जी की फॉर्म में हमारे पास ट्रिपलेट आ रहे थे R थ्री में, तो फिर इसका डब्ल्यू मैंने एक सबसेट लिया है और डब्ल्यू में मैंने एलिमेंट्स जो है वो कुछ इस तरह की फॉर्म में ले लिए हैं कि मैंने एक्स और वाई ले लिया, लेकिन जी मैंने फ़िक्स कर दिया है कि जी जो है वो मेरा फ़िक्स हो गया कि जी हमेशा ज़ीरो ही ले रही हूँ मैं, ठीक है। तो ये डब्ल्यू मैंने इस R थ्री का क्या लिया है, जो V vector space R three हमने ली थी उसका एक सबसेट लिया है, ठीक है, क्योंकि एक्स वाई और जी तीनों एंट्रीज जो है वो हमने क्या कहा था रियल नंबर्स में से, तो ज़ीरो भी एक रियल नंबर है। अब इसको मैंने फिक्स कर दिया तो ये बेसिकली एक सबसेट बन गया इस vector space V का, और ये सब स्पेस भी बन जाएगी इस vector space V की। इस चीज़ को जो है वो हम प्रूफ भी कर चुके हैं पहले कि एक्स वाई कोमा ज़ीरो ये जो है ये vector space बनाता है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये सबसेट भी है और ये vector space इटसेल्फ भी है। तो फिर it means कि फिर हम ये क्या कह देंगे कि ये वाला जो सेट है जो हमने लिया है जिसमें एक्स वाई जी की प्लेस पे हमने ज़ीरो फिक्स कर दिया है, तो ये हमारे पास जो है वो सब स्पेस है किसकी, आर क्यूब की। अब नेक्स्ट जो है बहुत ही अच्छा, अब सब स्पेस जो है वो क्राइटेरिया हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, या आ, कौन सा ऐसा रिजल्ट है जिसे हम चेक कर सकते हैं कि डब्ल्यू जो है वो हमारे पास सब स्पेस है वी की। इस ये एक थ्योरम है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट भी है। इसके प्रूफ की तरफ तो हम मूव नहीं करेंगे, लेकिन इस रिज़ल्ट को हमें अंडरस्टैंड करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हमने वी जो है वो एक vector space ले लिया ओवर सम फील्ड एफ, और हमने कहा है कि ये जो है हम ले रहे हैं डब्ल्यू, इसकी एक सब सबसेट है, नॉन एम्प्टी सबसेट हमने इसका ले लिया है वी का। और फिर हमने कहा कि ये डब्ल्यू जो है ये इसकी सब स्पेस तब बनेगी if and only if की ये कंडीशन है कि अगर हम डब्ल्यू में से दो जो है वो एलिमेंट्स लेते हैं W one and W two, और इनका अगर हम सम करते हैं तो वो डब्ल्यू में ही कंटेन करे। और सेकेंडली अगर हम एक एलिमेंट डब्ल्यू जो है वो कैपिटल डब्ल्यू से ले रहे हैं और अल्फ़ा जो है हम फील्ड में से ले रहे हैं, तो ये अल्फ़ा डब्ल्यू मतलब ये विद रिस्पेक्ट टू एडिशन भी क्लोज हो और with respect to scalar multiplication भी क्लोज हो।
ठीक है? तो फिर इस डब्ल्यू को जो है वो हम कहेंगे, जो हमने नॉन एम्प्टी सबसेट लिया था इस वी का, फिर इस डब्ल्यू को कहेंगे अगर ये इन दो कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है तो फिर इस डब्ल्यू को हम कह देंगे कि ये हमारे पास Subspace है वी की। ये बेसिकली टेस्ट भी है जो यूज़ होता है कि अगर हम कोई सबसेट ले रहे हैं नॉन एम्प्टी वी का तो क्या वो Subspace बन रहा है या नहीं? तो उसके लिए ये टेस्ट भी बेसिकली ये यूज़ किया जाता है कि अगर वो डब्ल्यू में ये दो दोनों कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाई हो रही हैं तो फिर वो Subspace होगी। और अगर डब्ल्यू Subspace है तो उसको इन दोनों कंडीशंस को जो है वो सेटिस्फाई करना ज़रूरी है। मस्ट है कि वो ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करेगा क्योंकि ये इफ़ एंड ओनली इफ़ की स्टेटमेंट है। ठीक है, अब इसके प्रूफ की तरफ तो जो है वो मैं मूव नहीं करना चाह रही, आ, लेकिन इससे आगे इस थ्योरम की एक कोरोलरी है, उस कोरोलरी को हम जो है वो डिस्कस कर लेते हैं कि वो हमें क्या बताती है। अब हम इस कोरोलरी की तरफ मूव करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको जो है वो डिफरेंस बता दूं कि थ्योरम और कोरोलरी में हमारे पास फ़र्क क्या होता है। एक हम एक और भी लिटरेचर में वर्ड यूज़ किया जाता है, वो है लेमा। ठीक है, अगर हम देखें थ्योरम, कोरोलरी और लेमा के दरमियान हमारे पास डिफरेंस क्या है। लेमा एक ऐसा रिजल्ट होता है जो थ्योरम को प्रूफ करने के लिए यूज़ होता है, और थ्योरम फिर ऐसा एक वैलिड रिजल्ट है कि जिसको हम जो है वो प्रूफ करते हैं कुछ अजम्पशंस यूज़ करके, जिसके बारे में हमारे पास हंड्रेड परसेंट श्योरिटी मिल जाती है। फिर हम उसको जो है उस लेमा, डिफरेंट लेमास जो छोटे रिजल्ट होते हैं उनको यूज़ करके हम एक बड़ा थ्योरम प्रूफ करते हैं। और जब हम एक थ्योरम प्रूफ कर लेते हैं, एक थ्योरम हमारे पास आ जाता है, फिर उस थ्योरम की आगे जो एप्लीकेशंस या कॉन्सिक्वेंस हमारे पास आती हैं उसको हम कहते हैं कोरोलरी। जैसे अभी हमने एक थ्योरम की स्टेटमेंट देखी, अब ये उसकी आगे से एक एप्लीकेशन है, इसको हम कह रहे हैं कोरोलरी। और इसकी स्टेटमेंट जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली अगर हम देखना चाहें तो आ, आ, वो जो है हमने पहले एक थ्योरम पढ़ा, वो टू स्टेप टेस्ट है vector space चेक करने, वो Subspace चेक करने के लिए। ठीक है, और अब ये जो हम कोरोलरी इसकी पढ़ रहे हैं इसको वन स्टेप टेस्ट भी हम कह सकते हैं कि किसी को Subspace चेक करने के लिए ये यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पर हमने क्या कंसीडर कर लिया, डब्ल्यू एक सबसेट कंसीडर कर लिया, इसी तरह नॉन एम्प्टी वी का, और हमने कहा कि डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू जो है वो उसी तरह डब्ल्यू में से एलिमेंट्स हैं, और ए और बी दो हमने यहाँ पर जो है वो स्केलर लिए हुए हैं। तो यहाँ से क्या इम्प्लाइज हो जाएगा कि A into W one plus B into W two, ये अगर डब्ल्यू से बिलोंग कर जाए तो फिर डब्ल्यू जो है वो हमारी Subspace प्रूव हो जाएगी। ये भी इफ़ एंड ओनली इफ़ की कंडीशन है कि डब्ल्यू अगर Subspace है तो वो ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करेगी, और अगर इस वो इस एक कंडीशन को सेटिस्फाई करेगी जिसमें हम जो है वो एक तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन ले रहे हैं, फर्स्ट वाले एलिमेंट को हमने ए से ए वाले स्केलर से मल्टीप्लाई कर लिया, सेकंड वाले को बी से, और फिर हमने इनका एडिशन ले लिया और वो हमारे पास जो इसका सम आ रहा है वो डब्ल्यू में है। ठीक है, तो ये दो एक ही मतलब एक स्टेप में भी हम जो है पहले हम ये बात कर रहे थे कि पहले हमने कहा कि डब्ल्यू one plus W two अगर हम दो एलिमेंट्स ले रहे हैं डब्ल्यू में से तो इनका सम डब्ल्यू में होना चाहिए। दो कंडीशंस थी, पहली ये थी और दूसरी हमारे पास थी कि अल्फ़ा टाइम्स डब्ल्यू जो है ये भी हमारे पास जो है वो डब्ल्यू में हो। ये दो कंडीशन। अब इन दोनों कंडीशन को कंबाइन करके एक इसकी कोरोलरी हमने लिख दी है कि अगर ये भी कंडीशन सेटिस्फाई कर जाए तो आ, हम जो है ये if and only if की कंडीशन है तो फिर हम क्या कह देंगे कि ये डब्ल्यू वाला जो हमने सबसेट लिया था ये हमारी क्या बन गई है सब स्पेस। इसका जो है वो प्रूफ बहुत इजी सा है और सिंपल सा है। जो फर्स्ट वाला थ्योरम हमने अभी पढ़ा जिसकी स्टेटमेंट उसको यूज़ करके हम इसको जो है वो इजीली प्रूफ कर सकते हैं। इसको प्रूफ करेंगे हम कैसे? डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू हमने दो जो है वो डब्ल्यू में से एलिमेंट ले लिए ठीक है? और हमने ए और बी जो है वो दो आ, हमने जो है वो फील्ड में से एलिमेंट ले लिया। हमने सपोज कर लिया है कि ये इस कंडीशन को जो है वो सेटिस्फाई एक कर रहा है ठीक है? अगर ये इस कंडीशन को जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है तो फिर हमारे पास क्या होगा कि अगर हम ए और बी को जो है वो वन ले लें यहाँ पर ये जो ए और बी दोनों स्केलर्स हैं ना और दोनों हमने फील्ड में से लिए हुए हैं तो अगर हम इन दोनों को वन ले लें तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जा शो हो जाता है कि W one plus W two मतलब इनका जो सम है वो किसके बिलोंग कर गया डब्ल्यू से, ठीक है? तो जो थ्योरम की पीछे हमने स्टेटमेंट पढ़ी थी उसमें हमारे पास फर्स्ट वाली कंडीशन ये थी जो हमने शो कर दी। अब सेकंड कंडीशन अगर हम यहाँ पर बी को ज़ीरो ले लें, स्केलर है तो ज़ीरो भी तो हो सकता है, तो हम अगर बी को ज़ीरो ले लें तो ये हमारे पास ए डब्ल्यू वन ये किसके बिलोंग कर जाएगा डब्ल्यू से, ठीक है? तो अब जो प्रीवियस हमने थ्योरम की स्टेटमेंट देखी उसमें हमने क्या कहा कि अगर कोई सबसेट इन दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है तो फिर वो जो है वो सबसेट जो है वो हमारा क्या बन जाएगा सब स्पेस। तो फिर यहाँ से हमने क्या शो कर दिया कि ये जो डब्ल्यू है ये इस वी की जो है वो क्या बन गई है, सब स्पेस बन गई है। अब इसका कन्वर्स हमने प्रूफ करना है तो कन्वर्स में हमने इसको डब्ल्यू को जो है वो सब स्पेस लेके चलना है और हमने शो करना है कि ये कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई होती है। अब अगर डब्ल्यू हमारी सब स्पेस है, ठीक है, तो सब स्पेस अगर है तो फिर हम जो अभी थ्योरम हमने ऊपर पढ़ा था वो हमें थ्योरम क्या कहता है कि फिर अगर ये सब स्पेस है तो इसमें से अगर हम कोई फील्ड में से अगर कोई स्केलर लेते हैं और उसका डब्ल्यू के साथ प्रोडक्ट लेते हैं तो ये इस डब्ल्यू वाली आ, में ही जो है सेट में कंटेन करेगा अगर डब्ल्यू जो है वो सब स्पेस है, ठीक है। अब अगर डब्ल्यू सब स्पेस है तो it means कि ये इन दोनों को जो है ये इससे ही बिलोंग कर रहे हैं डब्ल्यू से, क्योंकि ये सेकंड वाली कंडीशन यही है उस थ्योरम की, ठीक है। अब वो जो फर्स्ट कंडीशन थी वो हमारे पास क्या थी कि अगर हमारे पास W one and W two अगर हमने दो एलिमेंट्स लिए हैं डब्ल्यू में से तो इन दोनों का जो सम है वो भी किससे बिलोंग कर जाएगा, डब्ल्यू से बिलोंग करेगा। ये हमारे पास दूसरी कंडीशन थी। अब इसको हम यूज़ करने जा रहे हैं क्योंकि ए डब्ल्यू वन और ए डब्ल्यू टू जो है ये दोनों डब्ल्यू में से एलिमेंट हैं, तो फिर इन दोनों का जो सम है वो भी जो है वो किसमें होगा? डब्ल्यू में ही होगा। तो फर्स्ट वाला ही अब हमने कंडीशन यूज़ कर ली। तो बेसिकली ये वही कंडीशन जो है वो हमारे पास बन गई जिसको हमने प्रूव करने चाह रहे थे कि A W one plus B W two जो है वो डब्ल्यू से बिलोंग कर जाए तो ये हमने जो है वो रिज़ल्ट प्रूव कर लिया। It means कि यहाँ तो हम वो दोनों स्टेप सेपरेट सेपरेट कर लें, या हम कंबाइनली एक ही जो है वो ये वाला रिज़ल्ट यूज़ करके हम सब स्पेस जो है वो शो कर सकते हैं। अब इसकी जो है वो एग्जाम्पल की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर डब्ल्यू हमने एक सबसेट कंसीडर कर लिया है are to का, ठीक है। अब are to में हमारे पास एलिमेंट्स किस तरह के हैं, मैं दोबारा जो है वो यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। Are to में हमारे पास इस तरह की फॉर्म में एलिमेंट है एक्स वाई सच that कि ये एक्स और वाई जो है ये दोनों रियल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं। इस तरह की फॉर्म में हमारे पास are to में एलिमेंट्स हैं। अब डब्ल्यू इसका एक सबसेट ले लिया जिसमें वाई की वैल्यू जो है वो y is equal to zero जो है वो फिक्स कर लिया और ज़ीरो भी रियल नंबर से ही बिलोंग कर रहा है। तो ये डब्ल्यू जो है फिर इस are to का हमने एक सबसेट ले लिया है, ठीक है। और ये एक नॉन एम्प्टी सबसेट है क्योंकि यहाँ पर ए जो है वो तो हमने कहा कि कोई भी रियल नंबर है, ठीक है। तो show that W is a subspace of R two, इसको हमने शो करना है कि ये हमारे पास are to की क्या है, सब स्पेस है, सबसेट तो हमने ले लिया। अब हमने क्या कहा था सब स्पेस की डेफिनेशन में कि डब्ल्यू को जो है वो सारी की सारी vector space की कंडीशंस अगर सेटिस्फाई कर जाए तो डब्ल्यू जो है वो उसकी सब स्पेस बन जाएगी, ठीक है। और हमने अभी जो है वो जो टेस्ट पढ़ा है ना, उस टेस्ट को भी हम यूज़ करके जो है वो इसको शो करेंगे। आप लोग लोगों ने ये करना है कि इस डब्ल्यू पे ना vector space की जितनी भी हमने सारी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी है ना उन सबको एक दफ़ा चेक करके आपने देखना है कि ये सारी इस डब्ल्यू वाले सेट के लिए सेटिस्फाई हो रही हैं या नहीं हो रही। लेकिन अभी मैं आपको जो है जो अभी हमने एक टेस्ट पढ़ा है सब स्पेस चेक करने के लिए, उस टेस्ट को यूज़ करके जो है वो बताने जा रही हूँ कि ये हमारे पास कैसे बनेगी। अब उस टेस्ट में हमें क्या चाहिए था कि दो एलिमेंट्स चाहिए थे जो हमने सेट डब्ल्यू लिया हुआ था उसमें से दो एलिमेंट। अब यू और वी जो है वो मैंने अगर दो एलिमेंट ले लिए हैं डब्ल्यू में से तो ये दोनों में दोनों इसी तरह की फॉर्म में होंगे कि इनमें ऑर्डर पेयर में फर्स्ट वाले एलिमेंट तो हमारे पास किसी रियल कोई ना कोई रियल नंबर होगा और सेकंड वाला एलिमेंट ज़ीरो होगा, ठीक है। वही हमने लिया कि ए और बी यहाँ पर रियल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं और सेकंड वाला एंट्री जो है वो फिक्स है, वो हमने ज़ीरो ले ली। अब अल्फ़ा और बीटा इसमें हमने दो स्केलर ले लिए क्योंकि इसमें फील्ड हम जो यूज़ कर रहे हैं वो रियल नंबर ही यूज़ कर रहे हैं। तो हमने क्या शो करना है, we have to show that कि W is a subspace, W को हमने सब स्पेस शो करना है are to की। तो इसके लिए हमें क्या शो करना पड़ेगा कि alpha U plus beta V जो है इनका प्रोडक्ट डब्ल्यू में है, ठीक है। तो यही कंडीशन हमारे पास सफिशिएंट है, अगर हमने ये शो कर दिया तो हमारे पास रिक्वायर्ड जो है वो प्रूफ हो जाएगा। अब अल्फ़ा you alpha you की जो वैल्यू थी वो हमने ए ज़ीरो ली थी और वी की बी ज़ीरो ली थी। अब अल्फ़ा को इनसे मल्टीप्लाई कर दें, इसी तरह बीटा को मल्टीप्लाई कर दें, तो अब जब अल्फ़ा को ए से मल्टीप्लाई करेंगे ये अल्फ़ा ही हो जाएगा। अल्फ़ा को अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा। अल्फ़ा को बी से करेंगे अल्फ़ा बी, और ज़ीरो को ज़ीरो से वो हमारे पास जो है वो बीटा को ज़ीरो से अगर करती हैं तो वो हमारा आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। क्योंकि अगर हम किसी भी रियल नंबर को अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमें ज़ीरो ही दे देता है।
अब इनको हमने करना है ऐड। अब ये ऐड किस तरह होते हैं हमारे पास order pair? Add order pair हमारे पास कुछ इस तरह से होते हैं कि फ़र्स्ट वाला पेयर हम फर्स्ट में ऐड कर देते हैं, सेकंड वाला ऑर्डर पेयर हम सेकंड में ऐड कर देते हैं। तो alpha A plus beta B हमारे पास आ जाएगा और यहाँ से ज़ीरो जो है वो ज़ीरो में ऐड हो जाएगा। अब इस पे हमने जो है वो फोकस करना है इस एंट्री पे। हमें जो है वो W की डेफिनेशन फुल करने फुलफिल करने के लिए क्या चाहिए कि ये फ़र्स्ट वाली एंट्री जो है वो रियल नंबर से बिलोंग करनी चाहिए, ठीक है। अब ये फर्स्ट वाली एंट्री हमारे पास आ गई है alpha A plus beta B आ गया। अब हम देखें कि अल्फ़ा हमने कहाँ से लिया था। अल्फ़ा हमने रियल नंबर्स में से लिया था क्योंकि फील्ड हमारे पास यहाँ पर सेट ऑफ रियल नंबर्स थी। अल्फ़ा भी रियल नंबर से था और डब्ल्यू में से ये दो एलिमेंट्स लिए थे, तो यहाँ से हमें ये पता चला था कि ये जो ए और बी हैं ये भी किस में से हैं, रियल नंबर्स में से हैं। अगर अल्फ़ा भी एक रियल नंबर है और ए और बी भी एक रियल नंबर हैं तो अल्फ़ा अगर रियल है तो अल्फ़ा इंटू ए ये भी एक रियल नंबर ही होगा, ठीक है। इसको सेम मैं अगर आर वन का नाम दे दूँ कि अल्फ़ा इंटू ए जो है वो एक रियल नंबर आ रहा है, ठीक है, क्योंकि इसकी रीज़न क्या है, इसकी रीज़न सिंपल सी है क्योंकि अल्फ़ा भी रियल में से है, ए भी रियल में से। अब नेक्स्ट अगर हम बीटा बी को देखें तो बीटा बी पे भी यही रीज़न है कि ये भी एक रियल नंबर ही होगा क्योंकि यहाँ पर भी बीटा भी एक रियल नंबर है और बी भी एक रियल नंबर है। अब नेक्स्ट हमने क्या देखना है, अब अगर हम दो रियल नंबर्स का सम लेते हैं, इसको मैंने खुद से सपोज किया है कि ये आर वन के इक्वल है, इसको मैंने are to के लिए। अब अगर दो रियल नंबर्स का हम सम कर रहे हैं R one plus R two, ठीक है, ये अल्फ़ा ए की प्लेस पे R one plus alpha B R two, दो रियल नंबर्स का अगर हम सम लेते हैं तो ये अगेन हमारे पास एक रियल नंबर ही आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास अगेन एक रियल नंबर ही आ गया। तो it means कि अगर ये अगेन हमारे पास एक रियल नंबर ही आ गया है तो ये हमारे पास जो इस चीज़ के इक्वल था आर थ्री, तो ये एक रियल नंबर है और सेकंड वाला पेयर हमारे पास ज़ीरो है, तो डब्ल्यू की डेफिनेशन को ये फुलफिल कर रहा है। डब्ल्यू में हमने इस तरह के एलिमेंट्स लिए हुए थे जिसका फर्स्ट पेयर रियल में से हो और सेकंड जो है वो ज़ीरो हो, तो it means कि ये पूरे का पूरा ऑर्डर पेयर जो है ये किसके अंदर बिलोंग कर गया, डब्ल्यू के। अगर ये डब्ल्यू के अंदर बिलोंग कर गया तो एक्चुअली जो हम शो करना चाह रहे थे हमारा काम हो गया कि alpha U plus beta V जो है ये किससे बिलोंग कर गया, डब्ल्यू से। अगर alpha U plus beta V W से बिलोंग कर गया है तो डब्ल्यू जो है वो क्या प्रूव हो गई है, Subspace R2 की, ठीक है। और यही हमारा जो है वो टारगेट था कि हम ये काम जो है वो शो करते। अब नेक्स्ट ये आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज मैंने छोड़ी है जिसमें जो है वो फर्स्ट वाला पेयर ज़ीरो है और सेकंड वाला नॉन ज़ीरो है और इसको आपने जो है वो सब स्पेस शो करना है are to की। एक तो आपने इसको जो है ये सब स्पेस के लिए जो क्राइटेरिया जो टेस्ट आपको बताया है इसको यूज़ करके आपने इसको प्रूव करना है, और दूसरा आपने जो है vector space की डेफिनेशन यूज़ करके, जैसे फर्स्ट वाले एग्जांपल में मैंने आपको कहा था कि आपने vector space की डेफिनेशन यूज़ करके इसको प्रूव करना है, इसमें भी आपने इसी तरह ही एक दफ़ा इसको vector space की डेफिनेशन लेके प्रूव करना है और एक दफ़ा जो है आपने इसी तरह इसको फर्स्ट वाला पेयर जो है वो ज़ीरो लेके प्रूव करना है।
अब नेक्स्ट हमारे पास एग्जांपल है कि उसमें हमारे पास हमने शो करना है कि एस एक हमने सेट ले लिया, इसमें थर्ड वाला पेयर हमने ज़ीरो, इसको हमने सब स्पेस प्रूव करना है R थ्री की। सेम वही पैटर्न हम फॉलो करेंगे, हम यू और वी दो एलिमेंट्स हमने ले लिए हैं, किसमें से, एस में से अल्फ़ा बीटा हमने ले लिए हैं, इसमें से आर में से, क्योंकि फील्ड यहाँ पर हमारी आर है। उसी तरह हमारे पास अल्फ़ाज जो हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब ट्रिपलेट में फ़र्स्ट वाला फर्स्ट में, सेकंड सेकंड में, थर्ड थर्ड में, और फिर उसी तरह ये रियल नंबर्स ही बेसिकली बनेंगे। सेम वही रीजनिंग हम देंगे तो ये हम इजीली इस क्राइटेरिया की बेस पे जो है वो चेक कर सकते हैं कि ये हमारे पास जो है वो सब स्पेस बन रही है R थ्री की, ठीक है। इसी तरह आपने जो है ये अगर हम ए ज़ीरो कोमा सी ले रहे हैं तो इसको भी आपने जो है वो सब स्पेस चेक करना है कि ये भी हमारे पास जो है वो सब स्पेस बन रही है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में अगर हम फर्स्ट वाला पेयर जो है वो ज़ीरो ले लेते हैं तो इसको भी आपने जो है वो चेक करना है कि ये भी हमारी जो है वो सब स्पेस बन रही है। अब नेक्स्ट एक एग्जाम्पल है जिसमें हमें ये शो करना है कि ये डब्ल्यू जो है ये सब स्पेस नहीं बन रही, ठीक है। हम हमने इसको चेक करना है। बेसिकली ये क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है कि इसको चेक करें कि ये सब स्पेस बन रही है या नहीं, आ, लेकिन मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि ये हमने शो करना है कि ये सब स्पेस नहीं बन रही, तो इट मीन्स कि आप इस पर अप्लाई करके देखते हैं कि कैसे ये सब, ऐसा तो नहीं कि जो भी हम सबसेट ले रहे हैं वो सारे ही जो है वो कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो हमें एक, एक एग्जांपल ऐसी भी तो चाहिए थी ना कि कुछ ऐसे भी सेट्स हैं, मतलब सारे सबसेट्स जो हैं वो सब स्पेस नहीं बनते, अब कुछ ऐसे भी सेट्स हैं जो सब स्पेस की कंडीशन को जो है वो नगेट करते हैं। तो अब उनमें से एक एग्जांपल ये है, ठीक है। ऐसे और भी बहुत सारे हो सकते हैं। अब इसमें डब्ल्यू में हमने किस तरह के एलिमेंट्स ले लिए हैं, फर्स्ट वाला रियल नंबर और सेकंड वाला हमने वन जो है वो फिक्स कर दिया। अब इसमें से डब्ल्यू में से अगर मैंने दो एलिमेंट्स कंसीडर किए हैं you and we, ठीक है, जिसमें ए और बी जो है वो रियल नंबर है और सेकंड वाला पेयर फिक्स है, और अल्फ़ा बीटा दो हमने रियल नंबर्स ले लिए हैं। अब इस पर जो है यही प्रॉपर्टी हमने चेक करनी है कि alpha U plus beta V जो है ये हमारा अगर डब्ल्यू से बिलोंग कर गया तो डब्ल्यू सब स्पेस हो जाएगी, अदरवाइज़ नहीं होगी। अब इसको जो है वो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इस अल्फ़ा को ए से मल्टीप्लाई होगा, इधर से वन से मल्टीप्लाई होगा, तो वन क्योंकि हमें पता है कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है तो अल्फ़ा डॉट वन जो है वो हमारे पास आ जाएगा, अल्फ़ा ही आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया अल्फ़ा। इसी तरह बीटा डॉट वन जो है वो हमारे पास बीटा के इक्वल आ जाएगा। अब इनको ऐड कर लेते हैं, फर्स्ट वाले पेयर फर्स्ट में ऐड हो गए, सेकंड अल्फ़ा प्लस बीटा। अब ये अल्फ़ा प्लस बीटा जो है ये कोई भी रियल नंबर आ रहा है, ठीक है, लेकिन वन नहीं आ रहा, क्योंकि हमें अगर डब्ल्यू में इसने तब बिलोंग करना था अगर इसका सेकंड वाला पेयर जो है वो वन होता। तो यही रीज़न है जिसकी वजह से ये डब्ल्यू से बिलोंग अगर नहीं कर रहा alpha U plus beta V, U और वी दोनों हमने डब्ल्यू में से एलिमेंट्स लिए थे, अल्फ़ा बीटा हमने स्केलर लिए थे, अगर ये कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो इसका मतलब है कि फिर ये सब स्पेस जो है वो नहीं है are to की। इसी तरह आपके लिए भी एक जो है वो और एग्जांपल जो है उसको देख लेते हैं। जिसमें हमने मैट्रिसेस के लिए लिया हुआ है इन्वर्टिबल हमने स्केयर मैट्रिसेस लिए हैं और इसमें हमने शो करना है कि ये जो डब्ल्यू है ये सब स्पेस बन रही है वी की। उसी तरह हम जो है वो यूज़ करेंगे दो, हम इस डब्ल्यू में से एक्स और वाई जो है वो दो मैट्रिक्स हमने ले लिए हैं। इसकी जो है वो, वो इंट्रीज़ किस तरह की हमारे पास आ रही हैं कि ये हमारे पास जो है सेकंड इंट्रीज़ में ज़ीरो ली है हमने, इस तरह वाई वाली ले ली है हमने, ठीक है। और ये X Y X one Y one X two Y two Z one Z two ये जो है वो रियल नंबर्स हैं, ठीक है। अब अल्फ़ा और बीटा हमने दो रियल नंबर ले लिए हैं और इनको जो है वो मल्टीप्लाई करवा देना है उसी तरह मैट्रिसेस को। अगर ये अगर तो ये एलिमेंट हमारा दोबारा से उस डब्ल्यू की फॉर्म में आ गया, ठीक है, डब्ल्यू से बिलोंग कर गया, तो फिर तो ये सब स्पेस होगी, अदरवाइज़ ये नहीं होगी, ठीक है। तो इन अल्फ़ाज को जो है वो हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, इधर हमने बीटा को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये सारे एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई होगा। अब मैट्रिक्स एडिशन जो है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये हमारे पास ऐड होगा ज़ीरो ज़ीरो में, जैसे ये दोनों टर्म्स जो है वो हमारी ऐड होगी, ये भी ऐड होगी और ये हमारे पास आ गया। अब अगेन वही रीज़न जो मैं पहले आपको डिटेल में बता चुकी हूँ कि अल्फ़ा रियल नंबर है, एक्स वन रियल नंबर है, बीटा एक रियल नंबर है, एक्स टू भी रियल नंबर है, तो ये पूरे का पूरा एक रियल नंबर होगा, ये भी ये भी, और यहाँ पर हमारे पास अगेन ज़ीरो आ रहा है, तो ये डब्ल्यू की फॉर्म इस तरह की थी, तो ये इस मीन्स के डब्ल्यू से बिलोंग कर गया। यहाँ से हमने क्या शो कर दिया कि alpha X plus beta Y जो है ये हमारा किससे बिलोंग कर गया, डब्ल्यू से, तो it means कि ये जो हमने ली थी एक specific type two cross two matrices की, ये हमारे पास जो है set of all two cross two matrices over the set of real numbers, ये उसकी हमारे पास क्या बन गई है, सब स्पेस बन गया है। ये उसका हमने एक स्पेसिफिक सबसेट लिया था जिसमें हमने ज़ीरो जो है वो फिक्स कर दिया था, ठीक है। तो ये यहाँ पर फिर हमारी जो है वो क्या बन गई है, सब स्पेस। अब आगे जो है वो एक और प्रॉपर्टी, एक और वो सबसेट एस कंसीडर किया है एम टू are का, आ, इसको आपने जो है वो चेक करना है कि ये हमारे पास जो है वो सब स्पेस बन रही है या नहीं बन रही। इस पर सब स्पेस क्राइटेरिया आपने अप्लाई करना है। इसमें जो नॉन डायगोनल एंट्रीज़ हैं वो दोनों जो है वो हमने ज़ीरो ले ली हैं, तो इसको आपने खुद से चेक करना है कि ये हमारे पास जो है वो सब स्पेस बन रही है या नहीं बन रही, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास एक और एग्जांपल है, उसको हम जो है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो इसको डिस्कस करेंगे कि नेक्स्ट पार्ट में कि हमारे पास अगर set of all two cross two symmetries symmetric matrices हैं तो ये सब स्पेस बन रही है या नहीं। इसको आपने खुद से ट्राई करना है करने के कि ये आप लोग जो है वो कर सकते हैं कि नहीं, कि set of two cross two symmetric matrices लेने हैं और इसको शो करना है कि ये सब स्पेस बन रही है set of all two cross two matrice matrices over the set of real numbers.